इसी शन अम्रित की वर्षा हो रही है क्या है ये अम्रित और कैसे इसे पाया जाए, कैसे इसे प्राप्ति किया जाए ये अम्रित जिसकी बाद हम सारे लोग सुनते हैं पर ये होता क्या है? क्या ये इसी जीवन में मौजूद है? क्या ये इसी शन में आपको मिल सकता है? तो बिलकुल मिल सकता है. ये अमरित की जो वर्षा हो रही है, वो इसी शन हो रही है. इसी शन, क्या आप इस शन को देख पा रहे हैं, क्या आप इस शन को जी पा रहे हैं या सिर्फ आपका मन आपकी परिशानियों में उल्जा हुआ है दूसरी ही तरफ उल्जा हुआ है, कुछ और देखने में, सुनने में, जानने में किसी और में ही उलजा है किसी और व्यक्ति में किसी और सिचुएशन में आपके बिलीव सिस्टम में आपका बिलीव सिस्टम भी दूसरा हुआ आप नहीं हुए पर ये अमृत की वर्षा जो निरंतर काल से बहती जा रही है कुछ लोग हैं जो इस अमृत को चक पाए है इसका स्वाद ले पाए है और धन्य हो गए कैसे इस तक पहुचा जाए कैसे इसे प्राप्त किया जाए तो बड़ा ही सुक्ष में विज्ञान है पर कठिन नहीं है है साधारन पर जो साधारन है उस तक पहुच पाना उसको देख पाना उसको जी पाना ये कठिन हो जाता है क्योंकि मन में उल्चे हुए है मन ने कहीं और ही उल्चाया हुआ है मन पे कोई कंट्रोल नहीं है मन आपके अनुसार कोई काम ही नहीं करता तो क्या करें दुनिया में हम हर वक्त ये सुनते रहते हैं कि मन को इस तरह से वश में किया जाए, मन को इस तरह से उससे काम निकलवाया जाए, या आपका मन इतना चंचल होता है कि आप कुछ करने का सोच ही नहीं सकते हैं, हर वक्त व्यक्ति मन के हिसाब से चलता है, ना कि मन उसके हिसाब से चलता है, तो ऐसा क्या करें कि हमारा जो मन है हमारे वर्ष में आ जाए हमारे कंट्रोल में आ जाए क्या किया जाए कैसे इस अमरित की वर्षा को महसूस किया जाए कैसे इसे टेस्ट किया जाए कैसे कैसे चखा जाए इसका स्वाद कैसे लिया जाए मन के बारे में आपने बहुत कुछ सुना होगा ऐसा करो, वैसा करो, affirmations दो, commands दो, सारी चीज़ है पर सबसे मुख्य, जो सबसे विशेश कर जो एक चीज़ है शायद ही कोई बताता है वो ये है कि अपने मन से किस प्रकार हमें बात कर ली है क्योंकि जब तक आपको अपने मन का नहीं पता चलेगा कि आपका मन क्या करता है किस तरह से ये सारे काम कर रहा है किस तरह से ये सारा प्रपंच रच रहा है यानि कि जितनी भी माया है जिसमें आप फस्ते चले जाते हैं किस तरह से आपका मन आपको इसमें बस लेकर जाता जाता है, आप चलते जाते हैं, मन का सुभाव समझना बड़ा ही आवश्चक है, मन का सुभाव आपको तब तक नहीं समझ में आएगा, आप कमांड्स दे देंगे, आप एफर्मेशन्स दे देंगे, आप किसी से कुछ सुन पर ऐसा क्यों होता है, कि आप बार बार फस जाते हैं, हम बोलते हैं कि हम कोशिश करते हैं, हम बार बार गिरते हैं, हम बार बार समलते हैं, पर यह बार बार गिरना कब तक गिरते रहेंगे, और कब तक अपने आपको समालते रहेंगे, क्योंकि एक दिन आता है, रेलाइस ह हमें काम किया जाए हमारा मन यह एक ऐसा द्वार है जिस पर हम लगातार बने हुए हैं खड़े हुए हैं जो लगातार हमें अपने ही तरीके से दिशा दिखा रहा है चला रहा है हमें गिरा रहा है कभी समाल रहा है यह आपको उतना ही दे रहा है जितना जीने के लिए आवश बस पर कुछ लोग ऐसे हैं जो मन के पाल चले गए जिन्होंने मन के सुभाव को समझ लिया है कि मन किस प्रकार काम करता है तो अगर आप थोड़ा सा ये समझ जाएं कि आपका मन किस प्रकार काम करता है तो बड़ी ही आसानी हो जाएगे फिर तो तो तरीका क्या है तरीका बड़ा असाधारण है यह जो मन है वो उस थिती को जानता है जहां पर अम्रित वर्षा हो रही है यह जानता है उस जगह को यह आपको ले जा सकता है इसको उसका पता मालूम है पर यह आपको ले नहीं जाता क्योंकि इसका स्वभाव है कि आपको इस दुनिया में ये भटकाता रहे लेकिन अगर आपका मन आपका दोस्त बन जाए आपका मित्र बन जाए तो ये आपको उस अमरित तक पहुचा सकता है वो अमरित जो हर कोई चक सकता है जो हर व्यक्ती चक सकता है उस तक ये आपको ले जा सकता है तो सबसे पहले तो आपको सिर्फ एक कारे करना है और इसमें ही आपको एक तरह से अभ्यास करना है प्रैक्टिस करनी है अपने मन से बात करनेगी जैसे कि आप अपने दोस्स से बात करते हैं अभी तक आपका जो मन है वो दुश्मन की तरह काम करता है आप नहीं चाहते फिर भी वो काम करता है इतने सारे strong belief system बना रखे हैं कि नहीं नहीं ऐसा ही होगा मेरी life तो ऐसी है और ऐसी ही चलेगी इसको बदलना नामुम्किन है इंपॉसिबल है ये जो strong belief system है ये कौन है ये क्या है किसने बनाया हुआ है ये सारे belief system आपके मन के बनाये हुए है ये आप नहीं है कि मेरी situation बदलेगी नहीं मेरी situation change नहीं होगी वो इसी लिए नहीं change हो रही क्योंकि आपका उसके साथ एक attachment है इस belief system में आप उलजे हुए है कि मेरा जीवन बदल नहीं सकता दूसरा इंसान तो मुझे परेशान करेगा ही मेरी life नर्क बनी हुई है निकलना मुश्किल है कैसे निकलने हैं क्या करें करना तो चाहते हैं पर द्वन्द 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 की स्थिती लगातार द्वन्द बना हुआ है तो ऐसा क्या करें हम कि मन के इस द्वन्द से बाहर निकल सके आप अपने मन के द्वन्द से तब तक बाहर नहीं निकल सकते जब तक कि आपका मन आपका मित्र ना बन जाए बहुत हद तक ये मित्र बनता है जब आप ध्यान करते हैं जब आप मेडिटेशन करते हैं जब आप मंत्र जाब करते हैं जब आप सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन करते हैं पर फिर भी ये मन बड़ा अडिग है इसकी जो शक्तियां है ये असीम है इसकी शक्तियां असीम है इसलिए ये उसे जानता है जहां पे हम सब जाना चाहते हैं ये उस divine power को भी जानता है सब कुछ जानने वाला है आपका मन तो जो सब कुछ जानता है वो कैसे आसानी से आपको उसका पता बता दे कैसे वो अपनी पावर्स आपको अपने हाथ में दे दे पर ये मन सबसे पहले तो ये जाने कि ये मन किसका है ये मन मेरा है तो ये मन मेरा दोस्त है ना कि दुश्मन सबसे पहले तो ये जाने कि ये मन मेरा है उसके बाद हमें अपने मन से बात चीत करना शुरू करना है आपको डेली इसका अभ्यास करना है पांच मिनट बैट जाईए सबसे पहले पांच मिनट से शुरुआत कीजिए और हर रोज अपने मन से बात करना चालू कीजिए जैसे कि किसी और व्यक्ति से करते हैं जैसे अपने मित्र से करते हैं अपने फ्रेंड से करते हैं कि आज ऐसी situation हो गई क्या करना चाहिए आज ये ठीक नहीं हुआ ऐसा क्यूं हुआ क्या इसको हम बदल सकते हैं क्या कुछ और कर सकते हैं अच्छा ठीक है, मुझे नहीं समझ में आ रहा कि तुम मेरी बात सुन रहे हो, कि नहीं सुन रहे हो, आपका मन हर वक्त आपको सुन रहा है, वो जवाब कभी नहीं देगा, पर अपने तरीके से आपको ज़रूर बता देगा, वो situation create करना जानता है, वो realities को change करना जानता है, यानि कि अगर दुख की स्थिती है, कोई स्थिती है, जो आप नहीं चाहते हैं आपके जीवन में हो, तो वो उसे बदलना जानता है, वो उसे change करना जानता है, आपकी परिस्थितियों को बदलना जानता है, चुटकियों में बात करना सीख जाएं जिस दिन बात करते करते अभ्यास करते करते आप अपने मन से दोस्ती कर लेंगे ये सबसे सिम्पल साधार और आसान तरीका है अगर आप ये करना सीख गए तो आपका जीवन बदल जाएगा आपको मन का पता चलेगा कि किस वक्त आपका मन एक स्टोरी सुनाता है जिसमें आपको फसाता है जैसे कि for example आपके घर में आपका बच्चा है वो बीमार हुआ तो मन ने स्टोरी सुनाना चालू कर दिया पिछली past memory से related आपको बताने लगा कि ये तो हो सकता है कहीं जादा बीमार ना हो जाए कहीं hospital ना ले जाना पड़े उनके साथ ऐसा हो गया था कहीं इसके साथ भी कुछ गलत ना हो जाए एक श्रिंखला सी चला देता है पर जो व्यक्ति अपने मन के प्रती aware होता है जागरूख होता है, सतर्क होता है, alert होता है जो देख सकता है कि मेरे मन में ये story अभी उठी है अब आप इसको switch कर सकते हैं अब आप इसको बदल सकते हैं कैसे बदलेंगे? कि ये जो तुमने story सुनाई है अपने मन से बात करें ये जो story तुमने सुनाई है ठीक है? ओके? उसको reject नहीं करना है उसको acknowledge करना है उसको बोलना है कि ठीक है तुमने ये story सुना दिये पर क्या हम इसको दूसरे तरीके से कर सकते हैं क्या ये जो sad ending है इसको हम happy ending में बदल सकते हैं आप देखिए कि आपका मन तुरंत उस पर काम करना चालू करतेगा ये बहुत बड़ा राज है अगर आप इसको कर लें आप इसमें अप्यास अपने आपको कर लें आप practice कर लें आप जान जाएं चमतकार हो जाते हैं तुरंत आपका मन उस situation को create करना चालू कर देगा जो की happy ending वाला है ना की sad ending वाला यानि कि किसी को आपको ठीक करना है तो आप ठीक कर सकते अपने मन से बात करके आप दूसरे व्यक्ति को भी ठीक कर सकते अपनी situation को ठीक कर सकते कि मेरी current situation ठीक नहीं है मुझे उससे बहार निकलना है बताओ मुझे कुछ करो इसके लिए उसको तुरंद काम पे लगा दो वो आपका मित्र है सबसे पहले उससे मित्र बनो अगर आपके मन से आपकी दोस्ती नहीं है बातचीत है ही नहीं तो कैसे वो आपकी बात सुनेगा कैसे आपका काम करेगा तो सबसे पहले तो उससे दोस्ती करनी है मैं अगली चीज में अगली बार बताऊंगे कैसे इसमें आके पढ़ना है करके देखें